Hello friends, Indian master tech में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज जो video हम लाए हैं वो बर्ड्स का जो food Feeder होता है वो है। तो जो बर्ड्स है उनके लिए क्या है फ्रेंड्स, हम गार्डन में, बालकोनी में, इनमें हम इनको टाक सकते हैं। तो ये plastic का है फ्रेंड्स और इस तरह से आता है ये। तो इसको पहले मैंने ओपन कर लिया था, इसलिए मैं अनबॉक्सिंग का video नहीं बना पाया। <clears throat> इस तरह से ये है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने अमेजन से मंगवाया है और इसमें यहाँ आप देख सकते हो कि चार जो है फीडिंग के लिए इन्होंने पॉट्स दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें होल है और यहाँ पर हम ऊपर से इसमें bajra या गेहूँ, चावल जो भी आप डालना चाहते हो वो डाल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका एक जो पार्ट है वो नीचे इससे कस कसने में आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम यहाँ नीचे कस देते हैं क्योंकि ये खुला हुआ आता है, ओपन आता है। तो इस तरह से इसको हमें कस देना है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये इस तरह कसने में आ जाएगा पूरा कंप्लीट, ठीक है। और यहाँ जो ऊपर है, ऊपर की साइड में भी इस बॉक्स को हम इसे लगा देंगे, ठीक है। तो दोनों तरफ से ये फ्रेंड्स ढक जाता है। तो जो बारिश वगैरह है उसमें पानी भी इसमें इकट्ठा नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर नीचे मैं आपको दिखाता हूँ वापिस, इन्होंने नीचे पॉट्स दिए गए हैं फ्रेंड्स, छेद दिए इन्होंने। तो जो ये होल है, ये होल के थ्रू जो पानी है वो निकल जाएगा। और साथ ही जो बर्ड्स है उनके बैठने के लिए यहाँ पर ये दिए गए हैं, देख सकते हो आप स्टैंड। तो इस तरह का फ्रेंड्स बड़ा भी आता है, उसमें ये स्टैंड एक दो की जगह चार छः भी आते हैं, ठीक है। तो इन सब का मैं Buy Link आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके ले सकते हैं। अच्छा फ्रेंड्स, ये ट्रांसपेरेंट आता है और इसमें जो ग्रीन कलर है इसमें अलग अलग कलर भी आते हैं, ठीक है। तो ग्रीन कलर का अच्छा लगा मुझे, इसलिए मैंने ग्रीन मंगाया। और plastic जो है इसकी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। साथ ही फ्रेंड्स इसमें जो सेम ये है इसी के तरह का plastic का वाटर के लिए भी आता है, तो उसमें ये होल नहीं होते हैं और जस्ट इसका अपोजिट साइड में उल्टा होता है जो इस तरह से केप पे रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर पानी इकट्ठा होता रहता है उसमें और आप बर्ड्स के लिए आराम से भर सकते हो। तो दोनों का मैं Buy Link डिस्क्रिप्शन दे दूंगा, आप वहाँ से जाके बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं इसको एक बार आपको कस के दिखा देता हूँ कि किस तरह से है ये कसता है, कंप्लीट होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है और कसने के बाद ही कुछ इस तरह से रहता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर फ्रेंड्स इसको टाकने के लिए दिया गया है, तो यहाँ से हम टाक देंगे इसको और इस तरह से रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो फूड्स वगैरह है जो हम इसके यहाँ भर देंगे और आराम से जो chidiya वगैरह है वो इस पर आराम से फीडिंग कर सकती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसका Buy Link मैं डिस्क्रिप्शन दे दूंगा अगर आपको इस तरह के पॉट चाहिए तो। फ्रेंड्स इसकी जो प्राइस है वो चेंज होती रहती है, ठीक है। तो प्राइस भी मैं वहाँ बता दूंगा और साथ में Buy Link भी दे दूंगा, तो आप जाके ज़रूर ले लीजिएगा, ये बहुत अच्छी अच्छी चीज़ है। Okay friends, thank you, bye.